आपके घर में कोई छोटा बच्चा जब शरारती होता है तो ना ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਭੋਲਾ ਪਾ ਦੇਤਾ है, ठीक है। इसी तरीके से अच्छा भला नाम होता है बिलाल, उसका नाम बिल्लू रख देते हैं। अच्छा भला नाम है साजिद, ਉਹਦਾ नाम छाजा रख देते हैं। पंजाबी कल्चर की बात कर रहा हूँ। रफ़ीक नाम है तो कराची वाले उसे फीका बोल देते हैं, ठीक है। So there are many other, ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ फीका कह देंगे उन्होंने, फीका होता है जिसमें नमक चीनी वगैरह कम हो। अब ये तो हो गए वो नाम जो हम इंसानों को दे देते हैं, लेकिन ऑफ कोर्स प्यार से देते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है हमारी। सो उसको दूसरी साइड पे ना लेके जाइएगा कि मैं ऐसा कल्चर प्रमोट कर रहा हूँ, nothing like that. I am just saying कि हम ऐसे कल्चर में नाम चेंज कर देते हैं। हम ये क्यों करते हैं? अपनी आसानी के लिए, ठीक है। जैसे एक नाम मुझे बचपन में बहुत ही मुश्किल लगता था लिखना और प्रोनाउंस करना, that was Mustansar Hussain Tarar साहब। ऐसा ही है, आप सभी का ये एक्सपीरियंस होगा जो मेरे एज ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, they can literally से कि हाँ ऐसा ही था। फिर एक और नाम था पाक पतन शरीफ, ऐसे ही है, कितने नुक्ते आते हैं, मुझे ये मुश्किल लगते थे पर्सनली। मैंने उनके टोटके निकाले थे कि कैसे उनको हिजों में डिवाइड करके रखना। अब Python में जो फाइलें होती हैं ना, अगर आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को अभी सीख के उन नामों को अडॉप्ट कर लें, आपका काम एक्सपर्ट के बराबर होगा। मानते हैं कि नहीं? समझ रहे हैं ना? आपकी फाइलों के नाम क्या हैं, आपकी फोल्डर की स्ट्रक्चर कैसी है, और आप किस तरीके से naming convention को लेके आते हैं inside your field of study, खासतौर पे Python फॉर डेटा एनालिसिस। ये शो करवाता है कि आप कितने बड़े प्रोफेशनल, प्रोफेशनलिस्ट हैं या प्रोफेशनल बंदे हैं या बंदी हैं, ठीक है। मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि हमारे पास कुछ rules हैं, ये स्क्रीन आपके सामने मैं शेयर करता हूँ, and I am going to say कि ये rules अगर आप फॉलो कर लेना, कन्वेंशंस एंड rules, आपका कोड दूर से शाइन करेगा। आपकी गिटहब रेपोजिटरी जो आने वाले दिनों में बताऊंगा क्या होती है, वो दूर से शाइन करेगी। So these are few rules of naming in Python and coding. Python के अंदर भी, यूजुअली कोडिंग के अंदर भी वो कौन कौन से नेम्स होते हैं, वो आर गोइंग टू सी। सबसे पहली है कि हमें रीनेम करना कैसे है, उसका पहला रूल हमारे पास क्या है, use lower case letters and underscores. कभी भी कैपिटल लेटर्स नहीं यूज़ करने हैं आपने। और आपने देखा होगा अक्सर औकात जो कोडर्स होते हैं ना, वो कैप्स लॉक्स के उनका हाथ लग जाए ना, ऐसे ऐसे कर रहे होते हैं, तो बाद दोबारा बंद कर देते हैं। उनकी वजह यही है, we don't want to use that. Reason for both files and folders it's common to use lower case letters. Lower case का मतलब है छोटी ए बी सी, सीधे अल्फाज में। अपर केस होता है वड्डी ए बी सी, बड़ी वाली ए बी सी। वो बचपन में एक अंकल थे हमारे, वो मुझे बहुत तंग करते थे अपनी तरफ से। वो ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੈਣ ਆ ਜਾਂਦੇ, ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਮ ਲੈਂਦੇ, आओ बेटा इधर मेरी बात सुनो। वो ऐसे आके मुझे कहते थे कि हाँ हमार बेटा क्या हाल है, मैं कहा ठीक अंकल जी, ए बी सी सुनाओ। मैं ए बी सी शुरू हो जाता, वो जैसे बच्चे करते, नहीं अब छोटी ए बी सी सुनाओ।
तो मैं कहता था वही सेम ही है, नहीं वो हमारी फिर बहस होती थी, नहीं वो छोटी नहीं है, वो बड़ी नहीं है, something like that. So he he used to be like a funny uncle. So वही चीज़ है, यहाँ पे हमने लोअर केस लेटर्स को लिखना है, और जब भी मैं लोअर केस लेटर में कुछ भी लिख रहा होता हूँ मुझे उन अंकल की याद आ जाती है, अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे। तो सेपरेटेड बाय अंडरस्कोर, स्पेस तो लगानी नहीं है। इसमें मैं बहुत अच्छी एग्जाम्पल देने लगा हूँ, ठीक है। जब आप बाजमात नमाज़ पढ़ते हैं तो आपका टखने से टखना मिलना ज़रूरी है, जो लड़कियां वो जानते हैं, फीमेल्स की भी जब जमात होती है, आप यही समझ लें कि लफ्ज़ों को लफ्ज़ों के साथ जोड़ना है यूजिंग अंडरस्कोर। अंडरस्कोर इज टखना, नीचे ही आती है ना, अंडरस्कोर टखना, सिंपल। तो मैंने ये रूल बनाया सिंपली। तो टखने से मुराद है दो लफ्ज़ों को जब जोड़ना है बाजमात तरीके से उनको जोड़ना है कि ताकि वो एक दूसरे के साथ जुड़ जाएं। स्पेसेस नहीं यूज़ करनी नेम्स में, कभी नहीं करनी। और ये उन लोगों का मसला है जिनके पास गिट बैश के अंदर कोंडा एनवायरनमेंट नहीं चल रहा था, ठीक है। तो मैंने पूरी गाइड लिख दी थी। सो ये एग्जाम्पल है data underscore processing dot py, ठीक है। ये मैंने स्पेस कोई नहीं दी, सारे स्मॉल लेटर्स हैं, ये भी सारे स्मॉल लेटर्स हैं। पहला rule, don't use spaces, lower cases use करें एंड यूज अंडरस्कोर, पहला रूल क्लियर है। दूसरे रूल की तरफ चलें। अगर आप कहते हैं मैं यहीं पे छोड़ देता हूँ, कल को पढ़ लेंगे, ठीक है, मैं सिर्फ कंफर्म करना था। Second rule is be descriptive and specific. For example, the file and folder names should clearly describe their content. कभी भी ए बी सी ऐसे करके नाम ना दे, मीनिंगफुल नेम दे, ठीक है। जब आप मीनिंगफुल नेम्स देंगे it will be easier for you to understand कि ये क्या है, even before opening that file. तो avoid overly generic name, overly generic name भी नहीं लिखने, ठीक है। Instead of writing script dot P Y, यानी स्क्रिप्ट होता है ना, मेरा ये कोड है, इसको स्क्रिप्ट में कहता हूँ, ये अगर मैं लिख लूँगा, इसकी बजाय अगर मैं लिखूँ ना लीनियर रिग्रेशन या किसी भी मॉडल का या डेटा का स्क्रिप्ट है, that is much better. Descriptive हो, छोटा हो, तीन चार वर्ड्स का नेम हो, दैट्स फाइन। सीधा सीधा नहीं लिखना स्क्रिप्ट डॉट पाई तो कभी काफ़ी लोगों ने लिखा होगा, ठीक है। दूसरा रूल समझ आ गया, स्पेसिफिक एंड डिस्क्रिप्टिव। तीसरे रूल की तरफ चलते हैं। तीसरा रूल है जी, बहुत आसान है, use folders to group related file. हम लोग क्या करते हैं, चक चक के सारियाँ तस्वीरें भी उत्थे ही जा रही हैं, वीडियोस भी उधर ही जा रही है, किसी ने एम पी थ्री सॉन्ग भेज दिया वो भी जा रहा है, किसी के व्हाट्सएप की वो तस्वीर आई है जिसका नाम ही वो नंबर्स में लिखा है वो भी आ रहा है। तो ऐसा नहीं करना, organize your data from very beginning ताकि लोगों को फ़ायदा हो, because whatever you will do you are going to publish as your portfolio. ठीक हो गया। सो, हमने क्या करना है, ग्रुप करना है फाइल्स को लॉजिकली इनटू फोल्डर्स। ये भी नहीं है कहें कि आज का काम, कल का काम, परसों का काम, डे फाइव, इस तरीके से नहीं, लॉजिकली आपने, ठीक है। और आपने क्या करना है, अच्छा एग्जाम्पल्स क्या है, डेटा का फोल्डर बनाना है तो उसमें सिर्फ डेटा ही हो। ये जो होता है ना forward slash, this shows in Linux, Linux वाले जानते हैं या प्रोग्रामिंग वाले जानते हैं, अगर फॉरवर्ड स्लैश है ये फोल्डर को शो करती है, एंड फोल्डर को हम डायरेक्टरीज भी बोलते हैं, डायरेक्टरी।
ठीक है, डायरेक्टरी, फोल्डर्स या डायरेक्टरी। हम स्क्रिप्ट का होगा तो उसमें स्क्रिप्ट होंगे, मॉडल्स होगा उसमें मॉडल्स, नोटबुक्स होंगी उसमें नोटबुक्स। तो हमने लॉजिकली ग्रुप्स बना दिए इनटू फोल्डर्स। तीसरा रूल क्लियर हो गया जी, चलें आगे। Okay, then the next rule which is again very important, मैंने सारे इंपॉर्टेंट वाले लिखे हैं, कोई भी ऐसा नहीं है जो फजूल हो यहाँ पे, ठीक है। फॉलो कंसिस्टेंट naming convention. कौन सी कंसिस्टेंट naming conventions है? अगर आपने एक दफ़ा क्लीन डेटा पे क्लीन अंडरस्कोर डेटा यूज़ कर लिया, इसी तरीके का नेम दोबारा यूज़ करना है अगर किसी और डेटा को आप क्लीन करके सेव कर रहे हैं, या उस स्क्रिप्ट का नाम जो एक दफ़ा जिस पर्पज़ के लिए यूज़ किया है सेम कन्वेंशन को यूज़ करें। मिसाल के तौर पे अगर आपने एक दफ़ा यूज़ कर लिया verb and noun, noun, for example verb है, मैंने क्या किया, नाउन किस पे किया, अगर आप ऐसे यूज़ कर रहे हैं तो always use verb first and noun second. अक्सर लोग क्या करते हैं, पहले क्लीन अंडरस्कोर डेटा लिख दिया, अगली दफ़ा नाम आया तो डेटा अंडरस्कोर क्लीन लिख दिया। समझ रहे बात को? स्वाइप, ऐसा नहीं करना। You should use the same analogy जो आपने स्टार्ट में यूज़ की है और उसको पूरे प्रोजेक्ट में लेके चलना है। Then number fifth is add versioning when appropriate. जब आपको ज़रूरत है तब वर्जन्स ऐड कर दें, और उसका मेथड क्या होना चाहिए? वर्जन्स होते हैं, फॉर एग्जांपल आपने तीन machine learning के मॉडल बनाए हैं, मुझे पता है आपको नहीं पता अभी काफ़ी लोगों का कि क्या मॉडल्स हैं, लेकिन आप ये समझ लें कि तीन ऐसी चीज़ें हैं जो पहले मैंने बनाई, फिर दूसरी बनाई, फिर तीसरी, मैं तीनों को सेव करना चाहता हूँ बेस्ड ऑन देयर स्टेजेस, उनको बोलते हैं versions. V one, V two, and you can also do something like with the date. आप वर्जन वन, वर्जन टू भी कर सकते हैं, डेट के हिसाब से भी कर सकते हैं, ठीक है। So this is a way to appropriately save your time and your efforts. अच्छा जी, नंबर सिक्स पे चलते हैं, avoid special characters and spaces. Spaces तो यूज़ नहीं करनी, मैंने आपको अंडरस्कोर का बताया। अब आपके दिमाग में तब से क्वेश्चन आ रहा होगा कोई और चीज़ नहीं यूज़ कर सकते, अंडरस्कोर मुश्किल हो जाता है, शिफ्ट दबा के ऊपर हाथ लेके जाना पड़ता है और वो दबानी पड़ती है माइनस की की। नहीं, आपने कोई भी स्पेशल करेक्टर और यूज़ नहीं करना एज स्पेसेस, ठीक है। और संजय दत्त वाला नहीं, तो समझ रहे हैं बात को। So you, you can not use any other, at the rate नहीं यूज़ करना, पाउंड साइन या हैशटैग नहीं, परसेंट, डॉलर कुछ नहीं यूज़ करना अदर देन अंडरस्कोर। ये कन्वेंशंस हैं बेसिकली जो इंटरनेशनली बड़ी रिनाउन है। एक और चीज़, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਬਿੱਲੂ ਹੋਵੇ, ਅਗਲੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਬਿੱਲੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ है? हो सकता है। अगर एक पहले आपके घर में बिलाल है तो क्या अगले बेटे या, अ, बेटे का नाम बिलाल हो सकता है? इवन दो मोहल्ले वाले भी नहीं रखते कि उन्होंने मुंडे का नाम बिलाल है। समझ रहे हैं बात की? यही काम आपने करना है, जो Python के ऑलरेडी नेम स्पेसिफाइड हैं वो नहीं यूज करने naming में।
इनको बोला जाता है रिजर्व कीवर्ड्स Python के। कितनी अच्छी एग्जाम, मैंने आपको बोला था ना देसी एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगी, वही मैं कर रहा हूँ। पता नहीं अब आप लोगों को अच्छी लगती है कि नहीं लगती, मैं चल रहा हूँ बस। ओके, सो कुछ बिल्ट इन फंक्शंस होते हैं, जैसे ये फंक्शन है list directory, string, structure, int, input, print, ये सारे फंक्शन हैं। आप गूगल पे भी इनकी लिस्ट फाइंड आउट कर सकते हैं, कीवर्ड्स की भी लिस्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। मतलब किसी का नाम क्लास नहीं रख देना आपके, किसी का नाम डेफ नहीं रख देना, डिफाइन फंक्शन के लिए होता है, इफ नहीं रख देना किसी का नाम, ठीक है, क्योंकि Python के घर में पहले से इफ और क्लास हैं। That's why you need to not, you don't use keywords and functions जो पहले से बिल्ट इन हैं इनसाइड Python. ये वो वाला पॉइंट है जो हर किसी को आना चाहिए, पता होना चाहिए। ट्रू फॉल्स तो हरगिज नहीं रखना किसी का नाम, ठीक है, ना फोल्डर का ना किसी फाइल का। क्यों नहीं रखना, उनके पास पहले से है, राइट। और ये वैसे भी बुलियन ऑपरेटर है जो लैंग्वेज में बहुत यूज होता है। आगे चलें जी, आगे है जी हमारे पास number 8, which is again very important, use limited length. ठीक है, अब मैंने आपको पहले बताया डिस्क्रिप्टिव हो, लेकिन इतना सा डिस्क्रिप्टिव हो कि नाम छोटा सा ही रहे फिर भी। वो याद है एक मूवी के अंदर उससे नाम पूछ लेता है वो चन्ना स्वामी मित्तू से हम स्वामी करके, ये वो काम नहीं आपने यहाँ पे करना। जिनको नहीं पता मैं सिंपली बता देता हूँ कि बड़े नाम नहीं यूज़ करने, ठीक है। मैंने अगर लिखा है Python ka chilla विद baba aammar, मैं पीछे बरकात बरमा कातमुल आलिया और वो सारा कुछ नहीं लगा सकता, because it should be shorter. Of course no offence for anything else, मैं सिर्फ एग्जाम्पल्स दे रहा हूँ। तो राइट यहाँ पे अगर आप चेक करें कि हमने किसी का नाम नहीं बड़ा करना यहाँ पे। For example train random forest classification model, ये कितना बड़ा नाम है, इस स्क्रिप्ट को फाइंड करते करते कोडिंग में एम्बेड करते करते टाइम लग जाना है। So it's better train R F model. So आपको पता होना चाहिए छोटी छोटी एब्रीवेशंस क्या हैं, ठीक है। वही नाम वही चीज़ आ गई ना, फिर बिलाल है बिल्लू कर देना। So you have to use shorter names. वैसे आप मुझे चैट में बताएंगे आपका निक नेम क्या है, just for fun, let's see हमारे पास क्या क्या निक नेम्स आ रहे हैं। बी वेरी ईजी, कोई मसला नहीं है, आप बता सकते हैं। और हमारे पास अगर यहाँ पे फनी नेम्स आते हैं, I will share those funny names with you. I mean not funny names, funny funny, लेकिन fun names I would say. अच्छा, मैं एक एनालिसिस किया हुआ है मैंने, मैं आपको बता भी देता हूँ। लड़कियों के नेम अच्छे ही होते हैं, ਸਾਡੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਵਾਰੀ पता नहीं की हो जाता है इन्होंने। मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। लड़कियों के नेम आ रहे हैं गुड़िया, ठीक है, मोमो आ गया, फिर हमारे पास है दिया आ गया, बनी आ गया, आफा आ गया, ऑफ कोर्स अरफा को आफा बोल देते हैं, बनी कायनात नेम है फीमेल का, उनको बनी बोला जा रहा है। एंड then इसी तरीके से आबद है और सीधा सीधा आबी। देखिए कितना प्यारा नाम है, लड़कियां होंगी तो उन्हें रमीशा को मिशू बोल दिया, साडा ना बिलाल तो बिल्लू। सो ये हमें इस चीज़ को भी देखना है। शेरी आ गया, देर मैनी शोबी, शेबी बहुत चलता है हमारे पास नाम।
एंड देन यस, एक हमारे हैं बड़े अच्छे डिज़ाइनर पाकिस्तान में, नॉट डिज़ाइनर डिज़ाइनर लेकिन जी एफ एक्स मेंटोर वाले इम्मी भाई, तो वो भी अपने आप को इम्मी कहते हैं। There are many other examples. So वही चीज़ यूज़ लिमिटेड लेंथ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ। नेक्स्ट चलते हैं जी। नेक्स्ट हमारे पास है नाइन। नाइन नंबर पे हमारे पास जो होगा avoid starting name with numbers. क्यों? अक्सर औकात ऐसा होता है जब आप नंबर से कोई चीज़ स्टार्ट करते हैं ना, वो नंबर जो है वो अक्सर औकात आपके डेटा को सही तरीके से मैच नहीं कर पाता। अगर आप कर भी लेते हैं इससे कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ मैं हर स्क्रिप्ट को नंबर वाइज सेव करता हूँ ताकि आपको समझ आए, बट I know कि मैं नंबर वाइज सेव कर रहा हूँ तो इसका पर्पज़ ही लर्निंग से, टीचिंग से है। जब आप प्रोजेक्ट बनाते हैं यू डोंट यूज़ नंबर्स, ठीक है, इस चीज़ को देखिएगा। You can end it with numbers, जैसे कि ये एंड हो रहा है, स्टार्ट ना कीजिए। आगे चलते हैं नंबर टेन पे, use plural forms for collections. ये बहुत बड़ी, बड़ी एग्जाम्पल है, ठीक है, नहीं समझ आई? इसकी मैं मिसाल दे देता हूँ। वो कहता है ना कि आपके इलाके में कितने बंदे रहते हैं, कोई बंदा ये नहीं कहता कि एक बंदे रहते हैं। कलेक्शंस इज ऑलवेज प्लूरल, प्लूरल, ठीक है। So scripts, data sets, scripts, models, plots, figures, so आपने हमेशा प्लूरल लिखना है, ठीक है। सो दैट शोज कि ये कलेक्शन है। Number eleven and the last one is always use readme files. Readme files क्या होती है, मैं इसकी एग्जांपल आपको अभी दिखाता हूँ, जिसमें आपका कंटेंट सारे का सारा डिस्क्रिप्टिव वे में बताया जाता है। और इसकी एग्जांपल मैं दिखाता हूँ आपको अपनी गिटहब की प्रोफाइल के अंदर जो मैंने रीडमी फाइल लिखी हुई है उसको शो करके। ये जो फाइल है ना रीडमी फाइल, इस पर अगर मैं क्लिक करूँ सो इट विल शो कि इस पूरी रेपोजिटरी में क्या है। ये डिस्क्रिप्शन है पूरे कोर्स की, यहाँ पे मैंने दी हुई, ठीक है। ये मेरी प्रोफाइल के लिंक हैं एंड ऑफ कोर्स ये मैं हूँ और मेरे साथ भी मैं हूँ यहाँ पे। So you can see here कि ये डिस्क्रिप्टिव फाइल है। रीडमी फाइल कैसे लिखते हैं ऑफ कोर्स आपको मैं सिखाऊंगा, don't worry about that. Markdown क्या होती है वो भी सिखाऊंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। लेकिन रूल आपने फॉलो ये करना है कि हमेशा जब भी आप कोई प्रोजेक्ट बनाएं, I am talking about the project, आपने उस प्रोजेक्ट की रीडमी फाइल ज़रूर बनानी है। You have to create the readme file. ठीक हो गया जी, ओके। और ये मार्कडाउन लैंग्वेज में बनती है और मार्कडाउन लैंग्वेज का ये बहत्तर मिनट्स का ट्यूटोरियल जो है ये आपको आज मिल जाएगा, क्योंकि आपके पास अगले दो दिन होंगे सीखने के लिए। So you can actually practice this one as well. और ये काफ़ी लोगों ने पहले भी देखा हुआ है, it's one of the best guideline. ये बहत्तर मिनट्स के अंदर ना आपको ये एक लैंग्वेज आ जाएगी जिसका नाम है मार्कडाउन, सिंपल।
सिर्फ 72 मिनट्स में। And you can write down in your CV कि मुझे मार्कडाउन आती है। It's not a big thing. ये जिनको लाटेक का पता है, लेटेक या लाटक जो भी बोलते हैं, लेटेक्स लिखा जाता है, जैसे लेटेक कहा जाता है उसे, टेक लैंग्वेज भी बोला जाता है, उसके साथ आप अगर वो यूज़ करते हैं तो वो सिमिलर वे में ऐसे ही चलती है जैसे मार्कडाउन चलती है। ये एक छोटा सा मैंने एग्जाम्पल है, naming rules की कुछ चीज़ें बताई हैं। जनरल हो, डिस्क्रिप्टिव हो नेम्स, फोल्डर्स होने चाहिए, कंसिस्टेंट naming conventions हो, वर्जनिंग हो, avoid special character and readme files, ये मैंने सभी को कंबाइन कर दिया, ठीक है। एंड इट्स बेटर कि अगर आप इस लेक्चर को एक दफ़ा प्रैक्टिस भी कर लें, ठीक है। जितने मैंने rules बताए हैं इनको दोबारा से जाके एक दफ़ा ज़रूर देखिएगा और देखने के बाद इसको प्रैक्टिस कीजिएगा जब भी आपने naming conventions देनी है। इसका बेस्ट वे क्या होता है, आप इन rules को लिखें अपने पेज पे और उसको अपने सामने कहीं पे प्रिंट करके रख दें। एक और तरीका हो सकता है, ग्रीन कलर का पेज लेके आए, उसके ऊपर लिख लें, सेव कर लें, पिंक हो, ग्रीन हो, लाइट कलर का हो, वाइट से डिफरेंट हो page, then it will help you, right. ये थे जी 11 top rules of naming conventions जहाँ जो आप कोडिंग के अंदर खासतौर पर Python for data science के अंदर यूज़ करते हैं।